आप सभी का स्वागत है सक्सेस KEY98 के चैनल के ऊपर। सुबह पहले सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो। इस वीडियो में कवर करेंगे 23 जनवरी के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में बनेगा। जब मैं बोलता हूं बनेगा मतलब बनेगा, और ये नहीं बोलता हूं कि 10 के 10 क्वेश्चन बनेंगे, लेकिन ये जरूर बोलता हूं कि एक महीना में अगर मैं आपको 350 क्वेश्चन कराता हूं करंट अफेयर का, तो ये मानकर चलो बाबू 350 में 120-25 क्वेश्चन तो ऐसा है जो किसी ना किसी शिफ्ट में डायरेक्ट हिट करेगा। आपको भी लगेगा जो अगर आप हर एग्जाम को एनालाइज कर रहे हो कि भैया हाँ इस टाइप का क्वेश्चन पूछ रहा है, ये क्वेश्चन बनेगा, इंपॉर्टेंट है। और ये सब क्वेश्चन मैं आपको डेली 10 से 8 मिनट पढ़ाता हूं, और इतना मिनट ही तो पढ़ना है करंट अफेयर। इतना मिनट पढ़कर अगर मेरा एग्जाम का काम बन जाए तो पंडित बनने का जरूरत नहीं है क्या। चलो क्लास रेडी करवा स्टार्ट करवाते हैं। और एक बात, एप्लीकेशन के ऊपर जितने लोग भी ये कल अपडेट कर लिए थे, कुछ लोग अपडेट नहीं दिखा रहा है। जितने लोग बाबू ये 149 लोग कोर्स लिए हैं एप्लीकेशन के ऊपर, एक बार अपना कंटेंट जो है वो पूरा अपडेट कर लीजिएगा। ये आप सभी जो नहीं लिए वो आप एप्लीकेशन में ले सकते हैं, और जिनके पास है एक बार आप सब कुछ अपडेट कर लीजिएगा, सारा कंटेंट अपडेट हो जाए, हो गया है। और एक बात, इसके अंतर्गत एक दो टॉपिक और जोड़ दिए हैं। हालांकि वो टॉपिक पहले वन लाइनर में था, लेकिन अभी मैंने अलग कर दिया उसको, क्योंकि 23 में एक क्वेश्चन तो वहां से बन रहा है हर शिफ्ट में, मैंने देखा, तो उस टॉपिक को बिल्कुल अलग कर दिए। और जो भी टॉपिक खोलोगे ना दिल खुश हो जाएगा। जितने भी स्टैटिक जीके तो दिए ही दिए, जो भी स्टैटिक जीके के टॉपिक आपको चाहिए एग्जाम के लिए खोलोगे तो बोलोगे भैया किसी किताब में भैया इतना डेप्थ में, इतना डिटेल में, और 18 से 22 तक का सारा क्वेश्चन आप कवर किए हो, किसी किताब में नहीं है। और विश्वास मानो भैया हर क्वेश्चन एग्जाम में बना है, बन रहा है। और ये सारा इसके अलावा मैं बराबर बोलता हूं, स्टैटिक जीके के अलावा आप ना कुछ भी करना, कुछ भी करना, आप एग्जाम से पहले मेरा ये 3500 क्वेश्चन पढ़कर जनाबू, मैं 23 में बहुत विश्वास के साथ आपको बोला था कि 3500 क्वेश्चन जान है एग्जाम का, और फिर बोल रहा हूं 24 में भी ये आपका एग्जाम के लिए जान रहेगा। अभी स्टार्ट हुआ है जनवरी में ना, ठीक है। आप चाहोगे तो बाबू एक अगर डेली 100 क्वेश्चन ही पढ़ोगे ना, 100 क्वेश्चन भी आप चाहोगे तो बाबू एक महीना में आराम से ये 3500 क्वेश्चन कर सकते हो। एक महीना में ठान लो तो 100 क्वेश्चन में देखोगे भैया 50% क्वेश्चन तो भैया हमको आता ही है, बस आता है तो ठीक है, वो 3500 क्वेश्चन कंप्लीट कर लेना। इसके अलावा स्टैटिक जीके को आपको अच्छे से कवर करना है, एक एक टॉपिक को बनाने में जान लगा है। जैसे इंस्ट्रूमेंट का आपको PDF दिखाते हैं, इंस्ट्रूमेंट वाला देखो, मान लो इंस्ट्रूमेंट वाला PDF ना आपको कहीं नहीं मिलेगा, मैं गारंटी बोल रहा हूं पूरे दावे के साथ ऑनलाइन आकर आपको कहीं नोट्स नहीं मिलेगा ऐसा। बहुत सारे आपको इंस्ट्रूमेंट्स के नाम पर बाबू आपको नोट्स तो बहुत जगह मिल जाएगा टॉपिक, लेकिन कभी भी उस टॉपिक से मेरा टॉपिक मिलाना कि किसके टॉपिक में जान है। टॉपिक सब बाबू मैथ सब पढ़ा रहा है, Reasoning सब पढ़ा रहा है, लेकिन जान किसमें है आप ये तो मिलाएंगे ना, क्वालिटी किसमें है। आप देखो ये वाला, ये आपका पूरा इंस्ट्रूमेंट का टॉपिक है, ठीक है, ये इंस्ट्रूमेंट का टॉपिक है बाबू। इसके अंतर्गत अगर आप पढ़ लिए एग्जाम में एक से दो नंबर आपका फिक्स है इस, इस टॉपिक से। जितने भी महान वादक हुए हैं जो बजाते हैं, एक एक चीज बताया गया है, एक एक चीज। देखो एग्जाम में पूछता है कि सितार में कितना स्ट्रिंग होता है, सब हिंदी इंग्लिश सब में आपको मिलेगा सारा कंटेंट। उसके बाद ये तो इसके बाद आप पढ़ने के बाद ना जब नीचे जाओगे कौन किस घराना से है, कब किसको पद्म भूषण मिला, किस सब डाला गया। इसके अलावा आप देखोगे नीचे में, नीचे में देखोगे आप सभी यहां पर 18 से 23 तक जितना भी क्वेश्चन बना है इस टॉपिक से, ये भी डाल दिया गया है इस नोट्स में। तो उतना अगर उतना पढ़ लिए ना तो ये 18 से 23 पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको। आप बोलोगे भैया उतना पढ़ लिए भैया, उसके बाद ये क्वेश्चन भैया बेकार लग रहा है, जो भी क्वेश्चन बना सब वहीं से बन रहा है भैया, बस वही पढ़ना है। ये तो डाल दिए जो क्वेश्चन आपका बना है, ठीक है, तो ये पढ़कर सिर्फ नहीं जाना है आपको, पढ़ना है मेरा मेन कंटेंट, वो पढ़ लिए भैया, समंदर वो पढ़ लिए भैया, ये सब क्वेश्चन बन जाएगा एग्जाम, सब वहीं से बना है, सब उसी के अंदर अंतर्गत से, ठीक है। हर कंटेंट आप जो PDF खोलोगे जहां मुझे लगा है वो मैंने बना दिया है। चलो क्लास रेडी करते हैं आप सभी के लिए। आज है आपका चौबीस तेईस बोल रहा हूं, भूल जा रहा हूं, तेईस जनवरी, और पहला क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन एग्जाम में क्या पूछेगा, इसको दो चीज पूछेगा। पहला पूछेगा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 24 में इसके लिए कितने बच्चों को चुना चुना गया है। तो पहला तो आंसर आप दे दोगे भैया 19 बच्चों को इस बार यह पुरस्कार दिया जाएगा, पहला बात। दूसरा बात एग्जाम में पूछा है, काफी बार फिर पूछेगा कि राष्ट्र प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार की स्थापना की कब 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 की गई थी, तो इसकी स्थापना किया गया था उन्नीस सौ छियानवे में, याद रहेगा उन्नीस सौ छियानवे में स्थापना किया गया था। इस बार 19 बच्चों को यह पुरस्कार दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है बाबू, हाल ही में मोदी जी ने कहां पर, किस स्थान पर Boeing India engineering and technology centre का उद्घाटन किया है? बैंगलोर में किया गया है। कहां पर? Boeing engineering and technology centre का उद्घाटन बेंगलोर में हुआ है, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है आज का, इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट इंडिया का जो ये संस्था है बाबू, इस संस्था का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? नया अध्यक्ष तो सुनील दहिया, ऑप्शन नंबर हमारा ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है आज का? अच्छा, किस देश ने ना हाल ही में एक ऐसा बैटरी बनाया है स्मार्टफोन के लिए कि वो बैटरी को ना आपको 50 साल तक चार्ज करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ऐसा बैटरी बनाया गया। क्या बात कर रहे हैं भैया, 50 साल, 5 दिन भी समझ में आता है, पचास पचास साल मतलब वो एक बार फोन खरीदे तो मरने तक वो बैटरी, मतलब हम मर जाएंगे लेकिन वो बैटरी नहीं मरेगा। हाँ हो सकता है, बहुत चांसेस है। तो इस देश की कंपनी ने एक अनोखी स्मार्टफोन बैटरी बनाई जो 50 साल तक चार्ज नहीं करना पड़ेगा, तो ये बनाया गया चाइना के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर? विश्व आर्थिक मंच के द्वारा भारत के किस राज्य में स्वास्थ्य देखभाल और जीवन विज्ञान पर एक आधारित केंद्र स्थापित किया गया है? क्वेश्चन समझ गए ना, सिंपल है ना। क्या बोला? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है एक सेंटर बना रहा है भारत में, किस चीज को लेकर बाबू? तो जो होगा हेल्थ केयर, हेल्थ केयर को लेकर, ठीक है, स्वास्थ्य विभाग को लेकर एक केंद्र स्थापित करेगा। कहां पर? तो ये किया जाएगा आपका तेलंगाना में। और तेलंगाना में लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, तो यहां पर भैया 17 लोकसभा, 7 राज्यसभा, 119 विधानसभा। दिसंबर के महीना मेरा करंट अफेयर खोलोगे ना, कम से कम मैंने आपको 15 से 18 बार तेलंगाना के बारे में बताया, हर राज्य के बारे में कम से कम इतना बार तो बताता ही बताता हूं मैं, तो याद नहीं करना, ध्यान से देखना है। 17 लोकसभा, 7 राज्यसभा, 119 विधानसभा। नए मुख्यमंत्री बने रेड्डी साहब, तमिलसाई सौंदरराजन, बहुत दिन से राज्यपाल है, बहुत दिन से, सबको याद हो गया होगा। आलोक आराधे यहाँ के मुख्य न्यायाधीश है। 33 जिला पड़ता है आपका तेलंगाना में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहाँ पर? किस राज्य को वर्ष 2022 के लिए शीर्ष कार्य निष्पादन करने वाले राज्य का राष्ट्र स्टार्टअप पुरस्कार दिया गया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है मेघालय को। मेघालय के बारे में भी दिसंबर में काफी बार बताया है बाबू। 2 लोकसभा, एक राज्यसभा, 60 विधानसभा पड़ता है आपका तेलंगाना में। 2 लोकसभा, एक राज्यसभा, 60 विधानसभा। अमर सिंह ये मुख्य यहाँ के मुख्य न्यायाधीश है। फगू चौहान राज्यपाल है बिहार वाले। संगमा जी यहाँ के मुख्यमंत्री काफी दिन से 11 जिला पड़ता है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस भारतीय ब्रांड ने इस बार 23 में वैश्विक सूची में यानी ग्लोबली वर्ल्ड में दूसरा स्थान प्राप्त किया है मूल्यवान आईटी ब्रांड के रूप में? जितने भी आईटी सेक्टर है ना बाबू, जैसे मान लो एसेंचर हो गया, जेनपैक्ट हो गया, विप्रो हो गया, टीसीएस हो गया, जो बड़े इंफोसिस हो गया, जो बड़े बड़े IT sector है, उसमें सबसे मूल्यवान ब्रांड के रूप में भारत का एक कंपनी है जो विश्व में दूसरे नंबर पर है। कौन है? टाटा, टाटा इंडस्ट्री। तो भैया एक नंबर पर कौन है? एक नंबर पर वही एसेंचर, हमेशा की तरह। कौन है? एसेंचर एक नंबर पर है। दो पर कौन है बाबू? टाटा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर, किस राज्य के मोहाली में पहला मदर मिल्क बैंक स्थापित किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मदर मिल्क बैंक स्थापित करने वाला राज्य कौन सा है? पंजाब। जो भी बच्चे होते हैं नवजात शिशु, जिनका मां का दूध नहीं हो पाता उतना, बच्चों को दूध नहीं पिला पाती है, और बच्चों को दूध कितना जरूरी है पता है, तो वो बच्चे की जो पोषण हो वो अच्छा, उनको न्यूट्रिशन पूरा मिल पाए उस बच्चे को, इसके लिए मदर मिल्क बैंक स्थापित किया गया। वो जाकर वहां से मां का दूध ले सकती है ताकि उस बच्चों को जो है वो मां की दूध की कमी महसूस ना हो। ठीक है, तो ये कहां पर खोला गया है? पंजाब में। मोहाली कहां पड़ता है? पंजाब में। पंजाब में लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, तो पंजाब में तेरह लोकसभा, सात राज्यसभा, तो सत्रह विधानसभा। ठीक है, एक कुछ याद आया? कुछ याद आया क्या भैया? बाबू अब सात लोकसभा सीट कहां पर था? राज्यसभा सीट। तो भैया देखो, आपको एकदम ना दिमाग में पढ़ना है ऐसे। देखो सात लोकसभा सीट कहां पर है? तेलंगाना में, राज्यसभा सीट। और सात राज्यसभा सीट कहां पर है? पंजाब में। ग्यारह राज्यसभा सीट कहां कहां पर है? तो तीन राज्य में, आंध्र प्रदेश, गुजरात और आंध्र प्रदेश, गुजरात और मध्य प्रदेश। ये तीन राज्य ऐसा है जहां पर ग्यारह राज्यसभा सीट है। सात कहां कहां पर है? तो सात भैया आज ही दो करवा दिए, एक तो भैया तेलंगाना, एक आपका पंजाब। ऐसे मिलाकर पढ़ो, आपको ये सब चीज दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद से भगवंत मान यहाँ के मुख्यमंत्री, बनवारी लाल पुरोहित काफी दिन से यहाँ के राज्यपाल है। रितु बहरी नई नियुक्ति हुई थी इनकी कुछ दिन कुछ महीने पहले, यहाँ के मुख्य न्यायाधीश है। तेईस जिला पड़ता है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस राज्य के पोलाची में इंटरनेशनल बैलून फेस्टिवल का नौवां संस्करण मनाया गया? मतलब मतलब यही बोल रहा है, इंटरनेशनल बैलून फेस्टिवल का समारोह मनाया गया जिसका नौवां एडिशन ये कहां मनाया गया? तमिलनाडु में, जहां के मुख्यमंत्री कौन है? स्टालिन। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये वाला, जीआई टैग दिया गया है। क्वेश्चन बोला किस राज्य के कच्ची खर के खजूर को जीआई टैग दिया गया है? तो ये गुजरात का है। बताए थे ना, आप देख रहे हैं फोटो ना, ये क्या है भैया? ये खजूर है। इसको हम लोग बचपन में तोड़कर लाकर अगर गमछी में या किसी कपड़े में नमक डालकर बांध कर रख दोगे ना, सुबह तक वो पक जाएगा, गारंटी है, और खाने में बड़ा मजा आता है। तो ये कच्ची खरके हर एक खजूर को जीआई टैग दिया है, किस राज्य का है? तो ये भैया है आपका गुजरात का। गुजरात में लोकसभा सीट 26, ग्यारह राज्यसभा सीट और एक सौ एक सौ बयासी विधानसभा सीट है। और भैया एक बात बताओ, ग्यारह राज्यसभा सीट तो तीन राज्य में, कौन कौन सा राज्य में बाबू? तो भैया आप तो बता ही दिए, एक तो आपका आंध्र प्रदेश में है, एक गुजरात में, एक मध्य प्रदेश में। यहाँ का लोकसभा सीट मान चल गया छब्बीस है। मध्य प्रदेश में लोकसभा सीट कितना है बाबू? तो भैया वहां पर लोकसभा सीट पड़ता है कितना? उनतीस। आंध्र प्रदेश में कितना पड़ता है भैया? पच्चीस। अच्छा भैया आंध्र प्रदेश में जो भैया ये है ना लोकसभा सीट, वो कितना है? 175। मध्य प्रदेश में भैया 230। ऐसे मिलाकर पढ़ो मजा आएगा। यहां के मुख्य न्यायाधीश सुनीता अग्रवाल है, आचार्य देवव्रत राज्यपाल बहुत दिन से है, भूपेंद्र राय पटेल मुख्यमंत्री। तैंतीस जिला पड़ता है गुजरात में, ठीक है। तेलंगाना में भी तैंतीस जिला पड़ता है, ये भी याद रखिएगा। तो ये था बाबू आपका करंट अफेयर आज का। सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। अपना दिन अच्छा हो आपका, और अपने साथ साथ मम्मी का ख्याल रखे, परिवार का ख्याल रखे, देश का ख्याल रखिएगा। और क्लास अच्छा लगा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद।